जी बिल्कुल, देखिए कि देश और प्रदेश में कोरोना संकट के बीच एक बार फिर बदले मौसम के मिजाज ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी, क्योंकि जिस तरीके से देखा जा रहा है कि मध्य प्रदेश के कई ज़िले यानी कि इंदौर, भोपाल, सीहोर, देवास सहित तमाम ज़िलों में जो है कल से जो है रुक रुक कर बारिश हो रही है, जो कि न सिर्फ मुसीबत बढ़ाने वाली है बल्कि किसानों की फसलों को भी काफ़ी नुकसान पहुँचाने वाली है। क्योंकि जिस तरीके से देखा जा रहा है कि फ़िलहाल मध्य प्रदेश में किसानों की फसल निकलने का दौर लगातार जारी है और ऐसे में ये जो मौसम बदला है वो कहीं ना कहीं किसानों की जो है टेंशन को बढ़ाने वाला है। और जिस तरीके से कोरोना को लेकर जो स्वास्थ्य विभाग ने एडवाइजरी जारी की है उसके मुताबिक कहा गया है कि कोरोना जो है ठंडे मौसम में काफ़ी तेज़ी से फैलता है और लिहाजा ऐसे में मध्य प्रदेश में ये जो बारिश हो रही है वो कहीं ना कहीं कोरोना को लेकर भी मुश्किलें बढ़ाने वाली है, क्योंकि लगातार जो है ये माना जा रहा था कि गर्मी अगर बढ़ेगी तो कोरोना का प्रकोप भी कम होगा और ऐसे में फ़िलहाल जो है मार्च के महीने में ये जो मौसम बदला है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से देखा जा रहा है तो कोरोना को लेकर जो चैलेंज है वो अब शासन प्रशासन के सामने काफ़ी और कड़े हो गए हैं, क्योंकि कोरोना एक तो संकट है, यहाँ पर लोगों को इससे जूझना है और दूसरी तरफ बारिश हो रही है जो कि कोरोना को और बढ़ाने वाली है और दूसरी तरफ अगर बात करें तो किसानों की भी फसलें निकलने वाली है। तो लिहाजा कहीं ना कहीं अब ये जो मौसम है ये पूरी तरीके से शासन प्रशासन को चैलेंज देता हुआ नजर आ रहा है। और देखे जाए तो सुबह से इंदौर में जो है तेज़ी से गरज के साथ जो है बारिश का दौर लगातार जारी है। कई इलाकों में जो है तेज़ बारिश भी है, साथ ही अन्य प्रदेश के जो ज़िले हैं वहाँ पर भी लगातार जो है बारिश जारी है। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि ये, ये जो बारिश है वो किसानों की समस्या और कोरोना को लेकर जो है संकट को और बढ़ाने वाली है।